So, Hey Guys, Once Again, Welcome Back and Friends, आज की वीडियो बहुत ही जादा स्पेशल है बिकॉज आज वो वीडियो आ गई है जिसकी बहुत जादा डिमांड थी Doms VS Apsara पर डीटेल रिव्यू आर्ट किट पर एंड वीडियो के एंड में एक स्पेशल शॉट आउट है तो जरूर से देखना तो चलिए यह है वो आर्ट किट जिसकी मैं बात करी थी पिछली वीडियो में यह है डॉम्स का आर्ट किट यह एक बैग में आता है एंड अपसरा के मैं आपको दिखाती है अपसरा की आर्ट किट जो के बॉक्स में आती है तो इस पर करेंगे आज हम डीटेल रिव्यू तो सबसे पहले यह है जूम की पैंसिल्स हम सारी चीज़े पहले बहार निकाल लेते हैं यह का है कलर पैंसिल प्लास्टिक क्रियोंस यह है पैंसिल्स ट्रॉइंग पैंसिल्स मैजिक पैंस इसमें कुछ-कुछ सप्लाइज बहुत ही यूनिक है यह है ओल पैस्टिल 50 का है यह एंद जुनियर आर्ट किट है यह पर जितने भी आइटम से यह आपर लिखे वे हैं यह जुनियर आर्ट किट है यह चोटा वाला है इससे भी बड़ा एक आर्ट किट आता है तो देखे सबसे पहले यह बहुत यूनिक सा था हम देखेंगे आगे पहले यह शीट्स देख लेते हैं यह बहुत इच्छी यह वाटर कलर शीट्स से इसके में बहुत जाद जी एसम का लग रहे हैं यह एंड बहुत अच्छी पाम मतलब आप वाटर कलर कुछ पेंटिंग वगारा ड्रॉइंग कर सकते हो तो चलिए अभी मै बहुत अट्राक्टिफ कलर दिख रहे हैं मैं आपको बताती हूं से यूस कैसे करना है तो फ्रेंट सिंपली से आप कोई भी एक स्केच पैन से लिखो दिखिए औरेंज कल की स्केच पन थी तो औरेंज कलर से लिख गया लेकिन अभी जो वाइट पैन दिख पर एक पर अगर आप बी वाली पैन यूस करोगे तो बॉटम पे जो कलर है यानि यलो कलर पे वो चेंज हो जाएगा इसी सारे ही स्केच पैन पे देखिए आप बॉटम पे अलग कलर दिया हूआ है और कैप पर अलग कलर तो चलिए मैं आपको बता दिए तो यह बी पैन है तो जो अच्छा लगा यह देखिए दिखिए c and be cap and bottom यह magic pen है और सबके आप कैप पे देखिए तो अलग कलर है अब यह ग्रे कलर अब यह डरे कि पैन है और इसके कैप पर है पिंक कलर आप पे है ग्रीन जो टॉक और होता है वह है तो चलिए ब cow अब यह जैसी करूंगे वह ग्रीन हो गया देखिए एंड जैसी में सी वाले यूज़ करूंग तो वह पिंग कलर में चेंज हो जाएगा यह मैजिक पैन है बहुत ही अच्छी लगी मुझे यह इसमें चीज यह यूनिक चीज थी इसमें इह दिखिए कितना चतीन कलर में यह है ग्रे, पिंक और ग्रीन तो इस तरह के साब सारी स्केच पैन के साथ कर सकते हो बहुत ही मतंब इंट्रेस्टिंग है यह मैजिक पैन्स जरूर से आप भी से मैं रिकमेंड करूंगी से आप ट्राय करना जरूर से बहुत अच्छा लगा मुझे यह तो बस इतना सा था इसम फ्री थी और यह कुछ मैजिक पैंस था इसमें दमनेति कryट थैं यह कुछ मैजिक पैंस न जे अने हों लिखन से जबीक का एक सब्सक्राइर के साथ उपनद एयुका निस्थे मिक से इसौद है यह तो बैट भी को प्कृर निक कर सकते हो और इजकर इस प्रसिता है नेक्स्ट और इसमें एक शापनर सिंपल सा फ्री मिला है हमको तो यह दिखे यह है प्लास्टिक क्रेओं टुएल शेट्स का यह भी बहुत लोग यूज करते हैं और इसमें भी बहुत अच्छे और अट्रैक्टिफ कलर्स होते हैं यह दिखे कुछ इस तरीके का यह दिख है और इस पर डॉम्स की लेबलिंग की भी है और बहुत ही प्यारा इसमें अट्रैक्टिफ कलर्स है इसमें यह भी बहुत सारे लोग जानते हैं तो चलिए नेक्स देख लेते हैं यह है वैक्स क्रियों इसमें आपको मिलेगा फ्री एक फ्री कलर जो कि सिल्वर कलर रहगा इसमें तो यह देख लेते हैं यह भी सिम्पल साहिं और बहुत लोगी से यूससर भी करते हैं इसमें यह वाला जो सिल्वर कलर है यह हमें मिला वह अच्छा कलर तूल स्चल इसेंद आपको एक Scrapper tool free मिलता है oil pistols 12 shades के और सारी shades बहुत अच्छे होते हैं यह भी आप लोग मतलब यूज़ करते होंगे इसमें एक big size का भी आता है जो मैं यूज़ करती थी जो वह around 100 rupees का दे इसमें बहुत देखें इसके साथ एक Scrapper tool free है यह जादा करके सब में ही रहता है देखें यह बस simple सा इतना ही था तो चलिए दिख लेते हैं next next है हमारी drawing book cute सी प्यारी सी इसमें कुछ sketches samples के लिए दिए है last में जैसे as usual certificates होती है और simple सी cute सी चुटी सी drawing book है next है यह special सी चीज drawing pencils मुझे बहुत पसंदा यह देखें इसमें HB2 से लेके 10 तक है and HB pencils है जो कि आप अगर sketches वगेरा करके होगे तो आपको पता होगा कितनी important pencil है यह दिखें कुछ मुझे लग रहा है pencil को protect करने के लिए तो अच्छी packaging थी इसकी and चलिए last वाले दिख लेते हैं यह बहुत ही dark मुझे दिख रही है यह 8B है 10B तक आपको मिली है 2 से लेकर HB से start है and next है हमारी zoom की ultra dark pencils जो कि बहुत लोग यूज़ करते ही है इसके साथ हमको एक eraser and sharpener free मिलेगा तो दिखते हैं कैसा है eraser and sharpener चलिए से खोल लेते हैं so यह रहा हमारा crystal sharpener यह कुछ अलग सा है crystal sharpener तो दिखते हैं क्या है अच्छा ऐसा है ठीक ठाक है crystal sharpener and यह है triangle dust free fragrance razor अच्छा यह खुश्बू वाला रहेगा मतलब वाव यह दिखने में भी प्यारा है इसकी smell भी बहुत अच्छी है दिखने में भी बहुत क्यूट लग रहा है और इसकी smell भी literally अच्छी है इसमें कुछ है pencils और वाव यह pencil का color मुझे unicorn जैसा नहीं लग रहा है आपको भी तो यह प्यारी सी pencil है इसके साथ एक eraser and sharpener free है तो बस इतना ही था यह पूरे kit में और अच्छी खास है अच्छा खास आपको समान इसमें मिलेगा एक kit में 350 की है यह doms की तो दिखिए इसमें इतनी सारी चीज़े आपको मिल जाएगी एक अराम से मतलब एक art setup के लिए बन गया है वह था बैग में और यह है box में इसके भी बड़ा box आता होगा तो चलिए इसमें भी देख लेते हैं क्या क्या है तो सबसे पहले यह है watercolors उसमें watercolors नहीं था इसमें watercolors है उसमें colors बहुत अलग-अलग unique color दिख रहे हैं मुझे पेस्टिल है drawing pencils और कुछ यह poster colors है तो चलिए भी एक एक देखते हैं यह है oil pistils जो की नॉर्मली ना यह इसके oil pistils थोड़े ज्यादा dark रहते हैं as compared to doms और और भी अच्छे और attractive colors इसमें थोड़े हटके colors है और यह पोस्टर colors जो के 10 ml का है चोटा ही है एंड यह अपसरा के pencil इसमें सिर्फ 2 6 & 8 है शायद ना लेकिन इसके pencil की मतलब बहुत ही प्यारा लुक दे रही है देखिए design इसकी बहुत अच्छी लग रही है मुझे थोड़ी unique सी है और बहुत अच्छा लगा यह तीन pencil है अब यह है अपसरा के जो wax crayons है शायद ना इसकी भी packaging बहुत प्यारी सी अच्छी सी यह colors भी इसमें attractive colors बहुत है तो यह है इसमें इतना ही समान है लेकिन जो भी है worth it है मतलब आपकी use में है ऐसा है selected चीजे ही है इसमें इसकी cost भी तो कम है इसका cost है 150 तो 150 में इतना समान मुझे लगता है अच्छा है आप क्या सुचते हो कौन सी kit अच्छी है यह वाली art kit या वह वाली art kit दोनों में से जिसको भी सबसे अच्छा vote मिलेगा या आप अगर doms kit आप आपको अच्छी लगी तो नीचे लिखना तो चलिए देख लेते हैं आज का shout outs मतलब मुझे आज यह shout outs की वीडियो बनाने में जो series है यह special मैं इसले बोल रही हूँ because यह shout out मुझे बनाने में around one hour लग गया था मतलब एक घंटा लग गया था मुझे बनाने में because मैंने दिल खोल के आज shout outs दे दी हूँ आपको और आप आप भी आज दिल खोल के like कर देना please मतलब सारे ही मैंने लोगों के comment को इस पर cover कर चुकी हूँ तो please दिल खोल के आज like करना and enjoy करो आज अपने comment देख के ही जाना अगर आज भी आपको shout out में आपका नाम नहीं आया तो नीचे comment कर देना कि मुझे आज भी नहीं मिला और कुछ एक sign डाल देना तके मैं समझ जाओ कि आज भी आपको नहीं मिला है तो next video में जरूर से मिल जाएगा तो आज तो मैंने इतना सारा shout outs दी हूँ comment इतने सारे कि शायद इतना किसी ने दिया होगा shout outs है ना सबसे बड़ा वाला shout outs था ये इसलिए special था तो सभी के comments इसमें cover हो गए और आपने तो पिछली वीडियो में दिल खोल के comment किया था तो आज भी दिल खोल के like करना दिल खोल के comment करना ओकी keep supporting keep loving take care good bye friends